जय हिंद। sunrise career academy में सभी छात्रों का स्वागत है, सभी शेर शेरनियों का स्वागत है जो आगामी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और अपने माँ बाप के सपनों का साकार करने की कोशिश कर रहे हैं। चित्रकूट की धरती से शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति sunrise career academy द्वारा आज का जो हमारा टॉपिक है, इक्यावन इक्यावन अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन, प्रश्न उत्तर जो काफी एग्जाम में आए भी हैं संविधान के, इस चैनल के माध्यम से हम देखेंगे। और सभी शेयर ऑनलाइन आ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, दबा के शेयर करें, खूब दबा के पढ़ें। आज का जो हमारा टॉपिक है भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण प्रश्न, तो ज़्यादा देरी ना करते हुए हम अपने इक्यावन प्रश्न चालू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न देखिए गया है, सबसे पहला प्रश्न है भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। ध्यान दीजिएगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? Pandit Jawaharlal Nehru. Doctor B R Ambedkar ये थे प्रारूप समिति के अध्यक्ष, और डॉक्टर भीम भीमराव अंबेडकर को ही भारतीय संविधान का जनक माना जाता है, पिता माना जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल उस समय मिनिस्ट्री ऑफ होम यानी गृह मंत्रालय संभाल रहे थे। लौह पुरुष से जाने जाते हैं हमारे Sardar Vallabh Bhai Patel. Boys and girls, channel को दबा के शेयर करें, दोस्तों तक पहुंचाएं, फ्री की एजुकेशन ले। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर। अभी मैंने डिस्कस किया। भारतीय संविधान का ढांचा जिसको बनाना था कि कौन सा भाग कहां होगा, कौन सा अनुच्छेद कहां रखा जाएगा, ये जिम्मेदारी प्रारूप समिति को दी गई थी। और प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, भारतीय संविधान के जनक। आगे बढ़ते हैं। संविधान सभा में सभी निर्णय किस आधार पर लेते थे? ये आजकल क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जा रहा है एग्जाम में कि जब संविधान सभा किसी मसौदे पर या किसी ऐसे अनुच्छेद पर रखती थी तो वो वहां पर कैसे निर्णय लेती थी? वो लेती थी सहमति और समायोजन से। कैसे? आपसी सहमति से। ध्यान देना, बहुमत से नहीं करते थे। बहुमत से अगर करते तो हो सकता है आज जैसा हमारा संविधान है वैसा ना होता और बेकार होता, क्योंकि बहुमत में एक पक्ष हावी हो जाता। इसलिए संविधान सभा में कभी भी किसी अनुच्छेद में कि क्या संविधान में रखना है, क्या नहीं रखना है, इसमें जब संविधान सभा अटकती थी तो सहमति और समायोजन से कार्य किया करते थे। आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान सभा में महिलाओं की कुल कितनी संख्या थी? पंद्रह। भारतीय संविधान सभा में महिलाओं की सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? पंद्रह। आए समझ में? ऐसे आपको याद रखना, ये प्रश्न बन सकते हैं। संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और आपको बता दें, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद यही हमारे देश के पहले राष्ट्रपति बने। आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में सम्मिलित किस भाषा के लिए 2011 तक ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं दिया गया था? सिंधी भाषा के लिए। ध्यान दीजिएगा, सिंधी भाषा के लिए 2011 तक ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला था, लेकिन 2011 के बाद इस भाषा में भी ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाने लगा। भाषा हमारी आठवीं अनुसूची में वर्णित है। अभी टोटल 22 भाषाएँ हैं जिसको संवैधानिक मान्यता प्राप्त है। आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में नवी अनुसूची को कब परिवर्तित हुई? प्रथम संशोधन में उन्नीस सौ इक्यावन में जवाहरलाल नेहरू की सरकार में जब पहला संशोधन हुआ तो नौवीं अनुसूची को उसमें लाया गया, उसमें संशोधन किया गया। आगे बढ़ते हैं। ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन बोल रहे हैं ना इसमें, ये 1976 में हुआ है, ध्यान दीजिएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में, और यही है लघु संविधान। बयालीसवें संशोधन द्वारा बयालीसवें संविधान संशोधन को ही मिनी कॉन्स्टिट्यूशन या लघु संविधान कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। संविधान पांडुलेखन समिति का निम्न में से कौन सदस्य नहीं था? जवाहरलाल नेहरू, बाकी सभी सदस्य थे। संविधान पांडुलेखन समिति के के सदस्य कौन नहीं थे? जवाहरलाल नेहरू। तो आंसर डी हो जाएगा इसमें।
आगे, किस दिन से संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ? 26 जनवरी 1950। हमारी संसद ने अपना काम वास्तविक रूप से कब चालू करना शुरू किया? आंसर सी, 26 जनवरी 1950। उससे पहले यह संसद क्या थी? अंतरिम सरकार थी। अंतरिम सरकार, आप बोल सकते हो टेम्परेरी संसद। वास्तविक रूप कब मिला उसको? 26 जनवरी 1950 को। 26 जनवरी 1950 को हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। इससे दो महीने पहले जाएँगे तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया था। लेकिन इसको दो महीने बाद क्यों पारित किया गया? क्योंकि लाहौर, इंडियन नेशनल कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में और मोतीलाल नेहरू ने यह संकल्प लिया था कि 26 जनवरी 1930 में हम पूर्ण स्वराज मनाएँगे। बस उनको श्रद्धांजलि देने के लिए, उनका सम्मान करने के लिए, जब दो महीने पहले ही हमारा संविधान बन गया था तो 26 जनवरी 1950 की तारीख का इंतजार किया गया और 26 जनवरी 1950 से लेकर आज तक लगातार हम अपना गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। 24 जनवरी देखो इसमें लिखा हुआ है, 24 जनवरी 1950 को हमारे देश का राष्ट्रगान को मान्यता मिली, राष्ट्रगीत को मान्यता मिली और इसी दिन हमारे पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को घोषित किया गया। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? B R Ambedkar. Bharat के संविधान का निर्माता, पिता, जनक सब कौन है? B R Ambedkar. अच्छा, ये बी एन राव क्या है? बेनेगल नरसिम्हा राव, ये हमारे संविधान के संवैधानिक सलाहकार थे। ध्यान दीजिएगा, ये बहुत पूछता है एग्जाम में, इसको अंगीकृत कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत किस वाद में प्रतिपादित किया? केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। आंसर सी हो जाएगा इसका। उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत किस वाद में प्रतिपादित किया? केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। इसका मैं उत्तर आपको बताऊँगा। उत्तर तो खैर ऐसी ऐसी ही है इसका, लेकिन केशवानंद भारती केस, इसका अलग से ही मैं लेक्चर लूँगा, तो आप बिल्कुल भी घबराए ना। आगे बढ़ते हैं। संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने हस्ताक्षर किए? दो सौ चौरासी। जब हमारा संविधान अंतिम बार पढ़ा गया और अब उसमें कोई चेंज नहीं हो सकता था, तो उस समय मौजूद दो सौ चौरासी लोगों ने उस पर अपने हस्ताक्षर किए थे। ध्यान दीजिएगा, बच्चे दो सौ चौरासी दो सौ नवासी में कंफ्यूज रहते हैं, आपको दो सौ चौरासी लगाना है।
आगे बढ़ते हैं। जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियमन किया गया, उसके सदस्य कौन से, कौन थे? विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा नामित थे। ध्यान दीजिएगा, हमारी जो संविधान सभा थी वह विभिन्न प्रांतों के विधानसभा द्वारा नामित लोगों के द्वारा बनी गई थी। ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। संविधान के किस भाग को संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? हमारे संविधान में किस भाग में संविधान संशोधन कैसे होता है यह उल्लेख है? भाग 20 में। और भाग बीस, 20 में ही आर्टिकल तीन सौ अड़सठ है। आर्टिकल तीन सौ अड़सठ कहता है कि संसद को यह अधिकार है कि वह संविधान के किसी भी हिस्से को संशोधन कर सकती है, बशर्ते हमारे संविधान का मूल ढांचा नहीं बिगड़ना चाहिए। और जब भी मैं मूल ढांचे की बात करता हूं तो मूल ढांचे का मतलब मौलिक अधिकार, लोकतंत्र, गणतंत्र, ये चीज है। तो आर्टिकल 20। आगे बढ़ते हैं। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने पारित किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। 13 दिसंबर 1946, 13 दिसंबर 1946 जब तीसरी बैठक हुई थी तो जवाहरलाल नेहरू ने उद्देशिका प्रस्ताव संविधान सभा के, के सामने प्रस्तुत किया, जिसको एक महीने बाद मान लिया गया। संविधान उद्देशिका का प्रस्ताव अमेरिका के संविधान से लिया गया था और इसकी जो भाषा है वह ऑस्ट्रेलिया से लिया गया था। यह बहुत एग्जाम में पूछता है। उद्देश्य प्रस्ताव का प्रस्ताव कहां से लिया गया था? अमेरिका के संविधान से। और इसकी जो भाषा है वो ली गई थी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। आगे बढ़ते हैं। दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण संबंध संविधान में किस अनुसूची? दस। याद रखिएगा, दसवीं अनुसूची दल बदल का उल्लेख करती है। जैसे बहुत सारे लोग, नेता लोग क्या होते हैं, पार्टी चेंज कर लेते हैं। तो अगर कोई नेता पार्टी चेंज करता है तो वो अयोग्य रहेगा और किन आधार आधारों पर अयोग्य रहेगा, ये दसवीं अनुसूची पर वर्णित है। आगे बढ़ते हैं। भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार सबसे पहले किसने प्रस्तुत किया? स्वराज पार्टी ने। और स्वराज पार्टी 1924, स्वराज पार्टी आपको बता दें, इसने सबसे पहले संविधान सभा की रचना और संविधान सभा का विचार किया था। मोतीलाल नेहरू ने अस्थायी संविधान बनाने की कोशिश की थी और आधिकारिक रूप से संविधान की मांग एम एन रॉय ने किया था। ध्यान दीजिएगा, आधिकारिक रूप से भारत के संविधान की मांग एम एन रॉय ने किया, गैर आधिकारिक रूप से बाल गंगाधर तिलक। एग्जाम में पूछा जाता है कि सबसे पहले संविधान की किसने मांग की? बाल गंगाधर तिलक ने। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं।
महाराष्ट्र में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? अड़तालीस। कितनी सीटें हैं? अड़तालीस। यूपी की लोकसभा में सीटें कितनी हैं? अस्सी। और राज्यसभा में कितनी है? इकतीस। यूपी के विधानमंडल में विधानसभा की सीटें कितनी हैं? 404। और विधान परिषद में कितनी है? 100 सीटें। इतना आपको याद होना चाहिए। संविधान सभा अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिली? वो दिन था 24 जनवरी 1950 और अंतिम बार हस्ताक्षर इसी डेट में हुए, 24 जनवरी 1950। और इसके दो दिन बाद यानी 26 जनवरी 1950 में हमारा संविधान पारित हो गया। पारित क्या पूरे देश में लागू हो गया। और संविधान अंगीकृत कब हुआ? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास बनकर तैयार हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। और पूरे देश में लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950 में। ये डेट नहीं भूलना आप, ठीक है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी। जब हमारा संविधान बना था तो संविधान में मूल रूप से तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां, बाईस भाग थे। कितने भाग थे? बाईस भाग। वर्तमान में देखें तो 470 अनुच्छेद, बारह अनुसूचियां और बाईस भाग हैं। आगे बढ़ते हैं। संविधान सभा के प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी? सात। संविधान सभा के प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे? सात। और इसके प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर। अच्छा, संविधान की प्रारूप समिति में जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी ये नहीं थे। और यही एग्जाम में पूछता है कि इनमें से कौन नहीं था, तो उसमें जवाहरलाल नेहरू जरूर लिखेगा, उसको ना लगा दीजिएगा, जवाहरलाल नेहरू नहीं थे। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। भारत के संविधान निर्माता भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ? चौदह अप्रैल। कब? अठारह सौ इक्यानवे। कहाँ हुआ? मध्य प्रदेश के महू कस्बे में। और इनके फादर क्या थे? भारतीय सेना के सूबेदार थे। चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में इनका जन्म हुआ। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। कहाँ पे हुआ? महू में, मध्य प्रदेश के महू। अच्छा, कौन सी जाति से थे? महर जाति से। आगे बढ़ते हैं। संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने दिया? जवाहरलाल नेहरू। हम पढ़ चुके हैं पीछे। लोकसभा का उम्मीदवार होने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष। अगर आप 25 वर्ष के हैं तो लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं। देखिए 18 साल है ना, 18 साल जब आप हो जाते हैं तो आप बालिग कहलाते हैं, ठीक है, और आप वोट डालने के लिए सक्षम हो जाते हैं। हमारे भारत में पहले वोट डालने की उम्र थी इक्कीस, जब इकसठवां संविधान संशोधन किया गया तो 21 से घटाकर क्या कर दी गई, 18 कर दी गई। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी 25। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता? वो मुख्यमंत्री की नियुक्ति नहीं करता, क्योंकि मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल। प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता? मुख्यमंत्री की नहीं करता। और मुख्यमंत्री कौन करता है? राज्यपाल। राज्यपाल राज्य का मुखिया होता है। आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान को अपनाया गया संविधान सभा द्वारा। ध्यान दीजिएगा, भारतीय संविधान को किसके द्वारा अपनाया गया? संविधान सभा द्वारा। आगे बढ़ते हैं। किस राज्य में नगर पालिका की सीमा, किसी राज्य में नगर पालिका की सीमा क्षेत्र अधिसूचित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सक्षम है? वो कौन होता है, जरा बताएँ। संबंधित राज्य का राज्यपाल। संबंधित राज्य का राज्यपाल, क्योंकि आखिरी मोहर उसी की लगती है। ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का देश रत्न की उपाधि किसने दी? महात्मा गांधी ने। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि किसने दी? महात्मा गांधी ने। महात्मा को महात्मा की उपाधि किसने दी? ये दिया था रविंद्रनाथ टैगोर ने। और बदले में महात्मा गांधी ने उन्हें गुरुदेव की उपाधि प्रदान की। वल्लभ भाई पटेल, इनको सरदार की उपाधि बारदौली की महिलाओं ने दिया था। बारदौली सत्याग्रह के बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल बोले जाया करते थे। राजा राम मोहन रॉय ने ब्रह्म समाज की स्थापना किया था और राजा राम मोहन रॉय सती प्रथा के विरोध में रहते थे और विधवा पुनर्विवाह के पक्ष में थे और औरतों को बराबर का सम्मान मिलना चाहिए इसके पक्ष में भी थे। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? ए, महात्मा गांधी ने। आगे बात करते हैं। भारत का संविधान लागू कब हुआ? देखो क्या बोल रहे हैं, कब लागू हुआ, देश में कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950। अगर यहीं पर अंगीकृत होता तब आप 26 नवंबर करते, लेकिन ये लागू बोल रहा है तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? 26 जनवरी 1950। आगे बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? आगे ना देखो, जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू हमारे प्रारूप समिति के अध्यक्ष नहीं थे, ना सदस्य थे। और ये तीनों थे, ये तीनों क्या थे? सदस्य थे। टोटल सात सदस्य थे प्रारूप समिति में और उसके अध्यक्ष भीमराव अंबेडकर। आगे बढ़ते हैं।
राष्ट्रपति का रिक्त स्थान भर लिया जाना चाहिए। यह कितने दिनों में भरा जाना चाहिए? छह महीने के अंदर। यदि राष्ट्रपति का स्थान रिक्त है तो उसको छह माह के अंदर भर देना चाहिए। राष्ट्रपति अगर नहीं है, उसका स्थान रिक्त है तो उसकी जगह उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्यभार संभालेंगे। मान लीजिए उपराष्ट्रपति भी नहीं है तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश भी नहीं है तो उस समय संसद का जो वरिष्ठ नागरिक होगा, वरिष्ठ जो सदस्य होगा, वह राष्ट्रपति का कार्यभार संभालेगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? डी। ऑप्शन आ, आगे बढ़ते हैं। किसी भी विधि के लिए सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांगने का अधिकार किसको? राष्ट्रपति को। अनुच्छेद 143 के तहत। अनुच्छेद 143 के तहत राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श ले सकता है। ठीक है? राष्ट्रपति देश का सर्वोच्च नागरिक होता है, तीनों सेनाओं का कमांडर होता है, देश का प्रथम नागरिक होता है। तो आंसर ए हो जाएगा। कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है भाई? कार्यपालिका, अरे राष्ट्रपति होता है। प्रधानमंत्री अपनी कैबिनेट मंत्रिपरिषद का हेड होता है और प्रधानमंत्री कैबिनेट की सलाह किसको देता है? राष्ट्रपति को। यानी कार्यपालिका का हेड कौन हुआ? राष्ट्रपति। तो आंसर बी हो जाएगा इसका। आगे बढ़ते हैं। संविधान अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति के कार्य को संपन्न करने के लिए एक मंत्री परिषद होगी। उसका प्रधान कौन होगा? प्रधानमंत्री। केंद्र लेवल की अगर बात की जाए तो मंत्रिमंडल, कैबिनेट, इन सब का प्रधान कौन होता है? प्रधानमंत्री। और प्रधानमंत्री कैबिनेट की सलाह राष्ट्रपति को देता है। इसका आंसर हो जाएगा ये। आगे बढ़ते हैं। भारत में लोकसभा किसका प्रतिनिधित्व करता है? भारत में लोकसभा किसका प्रतिनिधित्व करता है? बताइए। राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों का। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का प्रतिनिधित्व होता है इसमें। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व किसके लिए हैं? सरकार के लिए। अरे सरकार ही तो लागू करती है किसको? जनता के लिए, ताकि जनता का क्या हो? कल्याण हो। इसीलिए राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को कल्याणकारी नीति भी कहा गया है। और भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए हैं? आयरलैंड से। और इनको लागू कौन करता है? सरकार। कौन सरकार? राज्य सरकार। और भारत के नीति निर्देशक तत्व भाग चार अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक वर्णित है। ये ध्यान दीजिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
आगे बढ़ते हैं। किसी भी राज्य का संवैधानिक प्रधान किसे माना जाता है? अरे राज्यपाल को। राज्यपाल ही तो गवर्नर जिसे बोलते हैं। किसी राज्य का क्या होता है? मुखिया होता है। राज्य का प्रथम व्यक्ति होता है और राष्ट्रपति द्वारा भेजा गया एजेंट होता है। जब राज्य में इमरजेंसी लगानी होती है तो मुख्यमंत्री राज्यपाल को अपनी रिपोर्ट देता है और राज्यपाल रिपोर्ट देता है राष्ट्रपति को। तब उनके माध्यम से राज्य में इमरजेंसी लगाई जाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए। संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप से किस दिन पारित किया? अंतिम रूप से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया था और आंशिक रूप से लागू भी हो गया था। पूर्ण रूप से लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950। फिलहाल इसका आंसर क्या होगा? 26 जनवरी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति लोकसभा भंग कर सकते हैं भाई, प्रधानमंत्री की सलाह पर अनुच्छेद पचासी के तहत। ध्यान दीजिएगा, जो हमारे राष्ट्रपति हैं वह लोकसभा को भंग कर सकते हैं, लेकिन सलाह पर। किसकी सलाह पर? प्रधानमंत्री की सलाह पर अनुच्छेद पचासी के तहत। ठीक है। और जब लोकसभा भंग हो जाती है, सभी मंत्रिपरिषद भंग हो जाता है, चुनाव दोबारा होते हैं। आगे, भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन में अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? सच्चिदानंद सिन्हा ने। डेट याद है? नौ बारह उन्नीस सौ छियालीस। नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी और पहली बैठक सच्चिदानंद सिन्हा ने किया था। सच्चिदानंद सिन्हा बड़े मेधावी, बुजुर्ग और अनुभवी व्यक्ति थे और सम्मान के लिए इन्हीं को संविधान सभा का अध्यक्ष बनाया गया। लेकिन इनकी तबीयत खराब थी तो ये केवल एक ही दिन बन पाए, तो ये अस्थायी सदस्य कहलाए। इनके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आए जो स्थायी अध्यक्ष कहलाए संविधान सभा के। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डी। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति द्वारा भारतीय संविधान में संसद में कितने लोगों को मनोनीत कर सकता है? देखो अभी ये क्या बोल रहा है, राष्ट्रपति द्वारा भारतीय संविधान में संसद में कितने लोगों को मनोनीत करने की व्यवस्था की गई है। अगर ये क्वेश्चन पिछले साल पूछा जाता तो आप लगाते चौदह, दो लोकसभा में और बारह राज्यसभा में। लेकिन आंग्ल भारतीयों को अब हटा दिया गया है, उनको राष्ट्रपति मनोनीत नहीं करेगा। तो वर्तमान में कितने लोगों को मनोनीत कर रहा है? बारह लोगों को। वर्तमान में बोल रहा हूं, लेकिन अगर ये पिछले साल क्वेश्चन नहीं पूछा जाता पिछले साल, तो इसका आंसर चौदह होता। वर्तमान में है तो इसका आंसर बारह। आंग्ल भारतीय का जो प्रस्ताव है लोकसभा में, उसको अब हटा दिया गया। आगे बढ़ते हैं। संविधान में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किस अनुच्छेद में है?
तो यह अनुच्छेद 108 के तहत। संविधान सभा में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान 108 कौन करता है? राष्ट्रपति। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 108। संविधान का अनुच्छेद 123 किससे संबंधित है? राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने से। किससे संबंधित है? राष्ट्रपति के अध्यादेश से। संविधान का अनुच्छेद 123 किससे संबंधित है? तो आंसर यह हो जाएगा राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने से। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में संविधान का कौन सा भाग संशोधित नहीं किया जा सकता? न्यायिक समीक्षा। ध्यान दीजिएगा, प्रस्तावना, नीति नेतृत्व, मौलिक अधिकार संशोधित किए जा सकते हैं, लेकिन न्यायिक समीक्षा को संशोधित नहीं किया जा सकता। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान की छठी अनुसूची किन चार राज्यों के क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण पर से संबंधित है? तो उसका आंसर है असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड। असम, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड। आगे बढ़ते हैं। भारत का संविधान भारत के सुप्रीम कोर्ट को केंद्र और राज्यों के बीच विवादों का निर्णय किस क्षेत्र के तहत लेने का अधिकार देता है? वास्तविक न्याय अधिकार। ध्यान दीजिएगा, रिट न्याय अधिकार होता है मौलिक अधिकारों के हनन पर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। क्या हो जाएगा? बी, वास्तविक न्याय अधिकार। राज्यों के राज्यपाल, राज्यों के राज्यपालों की केंद्र द्वारा नियुक्ति का प्रावधान किस संविधान से लिया गया है? कनाडा के संविधान से, कि हमारे राज्यपालों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होगी, और ये हमने कहाँ से लिया है? कनाडा के संविधान से लिया है। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से क्या लिया है? समवर्ती सूची। आयरलैंड से क्या लिया है? नीति निदेशक तत्व। अमेरिका से क्या लिया है? मौलिक अधिकार। बहुत बार पूछा जाता है, रट लीजिएगा। यदि भारत के राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहें तो भारत के राष्ट्रपति किसे त्यागपत्र देते हैं? भाई भारत के राष्ट्रपति से बड़ा तो कोई पद ही नहीं है, तो वो अपना त्यागपत्र देता है उपराष्ट्रपति को, और उपराष्ट्रपति त्यागपत्र देता है राष्ट्रपति को। ध्यान दीजिएगा, दोनों एक दूसरे को अपना त्यागपत्र दे देते हैं। तो भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देता है? उपराष्ट्रपति को। राज्यसभा में अधिकतम सीटें कितनी? 250।
और कितनी मनोनीत होती हैं? बारह। राज्यसभा में सबसे ज़्यादा सीटें कहाँ की हैं? यूपी। कितनी सीटें? इकतीस सीटें। आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्यों का निर्वहन किया जाता है? निर्वाह किया जाता है भाग चार ए में। जो हमारा भाग चार ए या का भी बोलते हैं, उसके अनुच्छेद इक्यावन का में, इक्यावन का में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है। मूल रूप से दस मौलिक कर्तव्य थे, वर्तमान में ग्यारह ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। मौलिक कर्तव्य रूस से लिए गए हैं। आगे बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन, तिहत्तरवें संविधान संशोधन को राजनीति के निदेशक सिद्धांत में से एक को प्रभावी करने के लिए बना लाया गया था, वह कौन सा है? अनुच्छेद 40। अनुच्छेद 40 कहता है कि राज्य पंचायत, ग्राम पंचायत का गठन करेगी। तो अनुच्छेद 40 के तहत क्या है? ग्राम पंचायत का गठन। राज्य के नीति निदेशक तत्व, राज्य के नीति निदेशक तत्व किसमें आते हैं? भाग चार में, अनुच्छेद 36 से इक्यावन। और अनुच्छेद 40 कहता है ग्राम पंचायत का गठन। कौन सा संविधान संशोधन? तिहत्तरवें। अच्छा, चौहत्तरवें किसका है? नगर पंचायतों का गठन। तो ये अति महत्वपूर्ण इक्यावन क्वेश्चन, इनको बार बार पढ़ें और इन्हीं में से एग्जाम में आना है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।